हेलो नमस्कार दोस्तों, कहते हैं आपका Ashish Motohub में आज Review करने वाले हैं सब compact SUV segment के बारे में। अगर ऑप्शन की बात की जाए तो आज की डेट में आपके पास मारुति ब्रेजा, टाटा नेक्सॉन, महिंद्रा XUV three double O, Kia Sonet और Hyundai venue जो कि आपके सामने खड़ी है। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, then price के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके कलर ऑप्शन से। तो इसमें आपको phantom black, fairy red, polar white, typhoon silver, titan grey, denim blue और इसमें आपको डुअल टोन कलर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके वेरिएंट से, तो इसमें आपको E, S, S optional, S plus, S X और एस एक्स ऑप्शनल जैसे वेरिएंट देखने को मिलते हैं। एंड अभी आप इसके एस ऑप्शनल वेरिएंट को देख रहे हैं जो कि इसका मिड वेरिएंट है। तो आज देखते हैं कि एस ऑप्शनल वेरिएंट में आपको क्या क्या फीचर्स ऑफर किए गए हैं। इसमें आपको मैनुअल, dct, imt तीनों ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। इंजन एक्सपेक्ट्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको तीन इंजन ऑफर किए गए हैं। वन पॉइंट टू लीटर का कापा पेट्रोल जिसमें आपको 83 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। वहीं इसमें आपको 1 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन ऑफर किया गया है जिसमें आपको 120 bhp की पावर और एक सौ बहत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। वहीं इसमें आपको 1.5 लीटर का C R D I diesel engine offer किया जाता है जिसमें आपको 100 bhp की पावर और 240 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। अब बात करते हैं इसकी की की, तो ऐसी कुछ आपको की मिलने वाली है जिसमें लॉक अनलॉक के बटन, बूट खोलने का बटन, फ्लिप की यहाँ पे दी जा रही है। एंड पीछे आपको Hyundai की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। एंड जो दूसरी की है वो आपको नॉर्मल मिलने वाली है। माइलेज की बात की जाए तो पेट्रोल में 18 और डीजल में 23 किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल से, तो सेंटर में आपको Hyundai की ब्रांडिंग, Hyundai का बड़ा सा लोगो दिया गया है। ग्रिल की बात की जाए तो फेस लिफ्ट लॉन्च होने के बाद इसकी ग्रिल जो है पूरी तरह से चेंज कर दी गई थी। डार्क रूम यहाँ पे दिया गया है जो कि सामने से देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। एंड क्लोज ग्रिल है जैसे कि आपको अल्कजार वगैरह में देखने को मिलती है। ग्रिल के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के हेडलैम्प यूनिट की, तो यहाँ पे आपको ऊपर टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट दी गई, नीचे आपको ऑटोमेटिक प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं जो कि फुल एलईडी में कॉर्नरिंग लाइट देखने को मिल जाएगी, एलईडी डीआरएस यहाँ पे दिए गए हैं। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको कोई फॉग लैम्प्स की प्लेसमेंट अब नहीं मिलती Hyundai venue में। नीचे आपको सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट दी गई है। जब आप सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको फ्रंट फेसिया नजर आने वाला है Hyundai venue का। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लें तो वन नाइन्टी, एक सौ नब्बे मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे दिया गया है। अगर वारंटी की बात की जाए तो इसमें आपको 3 साल और अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है Hyundai की तरफ से। आप चाहें तो इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। यहाँ पे आपको डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप देखने को मिल जाएगा। अगर रूफ की बात की जाए तो रूफ पे आपको रूफ रेल्स, पीछे आपको शार्क फिन एंटीना दिया गया है। जब आप टॉप एंड में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सनरूफ भी ऑफर की जाती है। फ्रंट प्रोफाइल के बाद अब चलते हैं साइड में और साइड प्रोफाइल से देखते हैं Hyundai venue के एस ऑप्शनल वेरिएंट को। तो यहाँ पे आपको 15 इंच के स्टीम दिए जा रहे हैं। Hyundai की ब्रांडिंग आप देख सकते हैं व्हील कवर्स पे दी गई है। एंड जो सस्पेंशन का ट्रैवल इतना कुछ मिलता है, अपोलो के टायर्स, यहाँ पे आपको व्हील कवर्स, Hyundai की ब्रांडिंग। टायर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पे आपको one ninety five, sixty five, R fifteen का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिल जाता है। एंड व्हील्स के ऊपर आप देखेंगे क्लैडिंग दी गई है जो कि ब्लैक कलर में काफ़ी अच्छी लग रही है, बिकॉज जो पूरी गाड़ी है आपको ब्लैक ही देखने में लगेगी। एंड ओ आर बी एम्स की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको electrically adjustable and manually foldable O R B Ms यहाँ पे दिए जा रहे हैं। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट के साथ में गाड़ी के अंदर बैठ के आराम से आप इनको एडजस्ट तो कर सकते हैं, लेकिन फोल्ड आपको मैनुअली करना पड़ेगा।
अब बात करते हैं इसके डायमेंशंस की, तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम इसकी लेंथ है, सत्रह सौ सत्तर एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ सत्रह एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। एंड साइड प्रोफाइल भी देखिए, मुझे पर्सनली ये ब्लैक कलर में काफ़ी अच्छी लगती है। एंड जब इसके प्रोजेक्टर जो हेडलैम्प्स हैं वो जलते हैं तो और भी अच्छे लगते हैं। गाड़ी के व्हील बेस की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पच्चीस सौ एम एम का व्हील बेस दिया गया है, जिसकी वजह से स्पेस आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है इसके कैबिन में। यहाँ पे आपको बॉडी कलर डोर हैंडल्स दिए जा रहे हैं। बी पिलर देखेंगे पूरा ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ही मिलता है, कोई मैट ब्लैक फिनिश यहाँ पे नहीं दी गई। ऊपर आपको रूफ रेल्स, पीछे आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाएगा। रियर प्रोफाइल की बात की जाए तो आप देख सकते हैं रियर व्हील्स में आपको ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक ऑफर की जाती हैं। अब चलते हैं टेलगेट की तरफ, तो रियर से भी देखेंगे Hyundai venue जो है काफ़ी खूबसूरत लगती है। ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना, यहाँ पे आपको रूफ रेल्स, स्पॉइलर, यहाँ पे आपको डिफॉगर। नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको Hyundai की ब्रांडिंग, Venue की बैजिंग दी गई है। यहाँ पे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। एस ऑप्शनल वेंट में ही आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा मिलता है, इसके नीचे वाले वेंट में ऑफर नहीं किया जाता है। टेल लैम्प्स की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको कंटिन्यू एच शेप में एलईडी टेल लैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं, जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। एंड टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट भी आपको इसी में देखने को मिल जाएगी। नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट दी गई। यहाँ पे आपको सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट मिल जाती है इसके बम्पर में। यहाँ पे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरा जो कि मैं आपको दिखा चुका हूँ। ऐसा कुछ आपको फ्यूल फिलर कैप मिलता है। कैपेसिटी की बात कर लें तो इसमें आपको 45 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाएगी। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं। तो यहाँ पे मिलता है आपको मैग्नेटिक बटन, जिसको प्रेस करके आप अपने बूट को ओपन कर सकते हैं। अगर स्पेस की बात की जाए तो इसमें आपको 350 लीटर का बूट स्पेस ऑफर किया गया है। थोड़ा सा लोडिंग लिफ्ट है। अगर नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे मिलता है आपको स्पेयर व्हील टूल किट के साथ में। तो काफ़ी बढ़िया स्पेस यहाँ पे दिया गया है। ऊपर आपको दी गई है पार्सल ट्रे, जिसको आप रिमूव भी कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा स्पेस की नीड है तो। एंड यहाँ पे मिलता है आपको स्टेप, जिनको थ्रू आप अपनी सीट को फोल्ड कर पाएंगे। हंड्रेड परसेंट फोल्डेबल सीट्स हैं। अब चलिए इसके बूट को करते हैं बंद और चलते हैं रियर सीट्स पे। और rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से देखते हैं। तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर डोर हैंडल्स दिए जा रहे हैं। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको डुअल टोन कलर में डोर ट्रिम मिलने वाला है। यहाँ पे आपको सिल्वर फिनिश में डोर ओपनर, यहाँ पे आपको पाउंड के कंट्रोल्स, वाइट कलर की फिनिश। नीचे की बात की जाए तो स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है। रियर कैबिन की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको स्पेस मिलने वाला है। दो हेडरेस्ट दिए गए जिनको आप एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, फिक्स्ड है ये। कोई आर्मरेस्ट यहाँ पे नहीं मिलता आपको एस ऑप्शनल वेंट में। पूरा लेग रूम आप देख सकते हैं। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा स्पेस चेक करते हैं। तो रियर कैबिन में बैठने के बाद इतना कुछ लेग रूम आपको मिलने वाला है। पूरा स्पेस आप देख सकते हैं। आगे की सीट जो है मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट है और मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है, तो पूरा स्पेस आप देख सकते हैं।
एंड यहाँ पे मिलता है आपको रियर में एसी वेंट्स, सिल्वर फिनिश। अगर नीचे की बात की जाए तो दो चार्जिंग पोर्ट दिए गए जो कि टाइप सी है। अंदर का पूरा इंटीरियर डुअल टोन कलर में, ऊपर आपको ग्रैब हैंडल, दो हेडरेस्ट जो कि फिक्स्ड हैं, आप इनको एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। पीछे आपको दी गई है पार्सल ट्रे, कोई आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलता। ऊपर आपको रूफ में दी गई है रीडिंग लाइट्स जो कि हेलोजन में है। फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको डुअल टोन कलर में डैशबोर्ड दिया जा रहा है जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। सामने की तरफ आपको 8 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है। स्टीयरिंग पे आपको सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। एंड अभी देख रहे हैं आप इसके मैनुअल ट्रांसमिशन को। इसके अलावा इसमें आपको dct, imt दोनों ही ट्रांसमिशन देखने को मिलते हैं। अब चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे और सारे फीचर्स कवर करते हैं। तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर डोर हैंडल्स दिए जा रहे हैं। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो यहाँ पे आपको रियर की तरह फ्रंट में भी डुअल टोन कलर में डोर ट्रिम दिया गया है। एंड ऊपर आपको मिलता है यहाँ पे डोर ओपनर सिल्वर फिनिश में, पावर विंडो के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक का बटन, ORVM को एडजस्ट करने के कंट्रोल्स, व्हाइट कलर की फिनिश, स्पीकर की प्लेसमेंट। यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाएगा। फ्रंट कैबिन की बात करें तो ऐसे कुछ आपको स्पेस वाला कैबिन मिलने वाला है। एंड आगे के जो दो हेडरेस्ट हैं आप उनको एडजस्ट कर पाएंगे। यहाँ पे आपको फैब्रिक की सीट्स मिलती हैं, लेकिन यहाँ पे सीट कवर लगे हुए हैं। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड। अगर सीट्स की बात की जाए तो मैंने आपको बताया यहाँ पे आपको फैब्रिक की सीट्स मिलती हैं। यहाँ पे अभी लगे हुए हैं सीट कवर्स जो कि काफ़ी देखने में खूबसूरत लग रहे हैं। यहाँ से हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं अपनी सीट्स को। नीचे आपको फ्यूल कैप खोलने का लीवर दिया गया। एंड अभी देख रहे हैं मैनुअल ट्रांसमिशन को, मैनुअल ABC पेडल्स। यहाँ से अपना बोनट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन, हेडलाइट लेवलर, AC के वेंट्स। आप चलते हैं फ्रंट कैबिन में बैठते हैं और अंदर बैठ के सारे फीचर्स कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पर बैठने के बाद ऐसा नज़र आने वाला है आपको फ्रंट डैशबोर्ड। गाड़ी को ऑन करते हैं, दिखाते हैं आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो यहाँ पे मिलती है फ्लिप की। टॉप एंड में जाएंगे तो वहाँ पे आपको कीलेस एंट्री देखने को मिल जाएगी। एंड ऑन करने के बाद ऐसा कुछ आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलने वाला है जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। एंड लेफ्ट साइड देखेंगे आपको मिल जाता है स्पीडोमीटर, राइट साइड आपको दिया गया है टैकोमीटर एंड बीच में आपको दी गई है एमआईडी जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। एंड स्टीयरिंग पे दिए गए बटन से आप अपनी एमआईडी को कंट्रोल कर सकते हैं। Trip A, trip B, mileage, range सारी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। एंड इसमें आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी दिया जा रहा है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। क्लस्टर के बाद अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की। तो ऐसे आपको राउंड शेप में स्टीयरिंग मिलने वाला है, कोई लेदर फिनिश यहाँ पे नहीं दी गई। ये मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स, Hyundai की ब्रांडिंग, इधर आपको एमआईडी के कंट्रोल्स दिए गए हैं, सिल्वर फिनिश यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। स्टीयरिंग के पीछे आपको वाइपर के कंट्रोल्स एंड राइट साइड आपको दिए गए हैं ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के सारे कंट्रोल्स। अगर एडजस्टमेंट की बात कर लें तो नीचे आपको लीवर मिलता है जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। टेलीस्कोपिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। स्टीयरिंग के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो यहाँ पे देखेंगे आपको एसी के वेंट्स मिल जाते हैं सिल्वर फिनिश के साथ में। एंड यहाँ पे आपको दिया गया 8 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम जिसमें आपको wireless Android Auto, Apple CarPlay मिलने वाला है। 4 स्पीकर्स एंड 2 ट्विटर्स का आपको साउंड सिस्टम मिलता है जो कि आर्कमिस का रहने वाला है। एंड इसका जो साउंड आउटपुट है वो भी, वो भी काफ़ी आपको बढ़िया मिलने वाला है।
यहाँ पे देखेंगे बहुत सारी सेटिंग्स आपको मिल जाती है, क्लाइमेट कंट्रोल के रिलेटेड, ब्लूटूथ, ऑक्स, सारी कनेक्टिविटी आपको देखने को मिल जाएगी। एंड रिवर्स पार्किंग कैमरे की बात की जाए तो ऐसी कुछ आपको क्वालिटी मिलने वाली है। अगर नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको बटन्स दिए गए हैं, नॉब्स वगैरह मिल जाते हैं, हैज़र्ड लाइट का बटन यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे आपको मैनुअल एसी के कंट्रोल्स। नीचे की बात की जाए तो यहाँ आपको यूएसबी पोर्ट, ट्वेल्व का चार्जिंग पोर्ट एंड उसी के बगल में आपको टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। यहाँ पे आपको कुछ स्पेस एंड अभी देख रहे हैं फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन को dct imt दोनों ट्रांसमिशन देखने मिल जाएंगे, मैनुअल हैंड ब्रेक, दो कप होल्डर एंड यहाँ पे मिलता है आपको आर्मरेस्ट जो कि काफ़ी बड़ा है, इसके अंदर भी आपको अच्छी खासी स्पेस देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं इसके ग्लव बॉक्स की, तो ग्लव बॉक्स में भी देखिए आपको काफ़ी बढ़िया स्पेस दिया गया है एंड ये कूल्ड ग्लव बॉक्स नहीं है, ऊपर आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाएगी। तो ये था पूरा dashboard interior Hyundai Venue S optional variant का। अगर ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर, ड्राइवर साइड आपको कोई वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको मैनुअल डे नाइट IRVM, यहाँ पे आपको माइक की प्लेसमेंट एंड विजिबिलिटी भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। बम्पर टू बम्पर इसको ड्राइव कर सकते हैं आप ट्रैफिक में। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसमें आपको ABS with EBD, brake assist, central locking, child safety lock, seat belt warning, tyre pressure monitoring system, vehicle stability control, engine immobiliser, crash sensor and इसमें आपको दो एयरबैग्स देखने को मिल जाएंगे। टॉप एंड में जाएंगे तो वहाँ पे आपको सिक्स एयरबैग का ऑप्शन दिया जाता है। अब बात करते हैं मेन चीज़ इसकी प्राइसिंग की, तो अभी देख रहे हैं इसके एस ऑप्शन वेरिएंट को नौ लाख पचास हज़ार रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है और दस लाख अस्सी हज़ार रुपये की आपको ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। मैं मैनुअल ट्रांसमिशन के प्राइसेस बता रहा हूँ, बाकी dct imt के वेरी कर सकते हैं। तो ये थी Hyundai venue अपने segment की सब compact suv कार। कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको Video पसंद आए तो Video को लाइक कर दीजिएगा and special thanks to BEEAAR HYUNDAI Mahanagar Lucknow जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Hyundai cars, visit this showroom. अगर आपको Video पसंद आए तो Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि आपके लिए कार से रिलेटेड Video मैं लाता रहता हूँ। तो मैं आशीष मिलता हूँ नए Video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।